आओ, सवपरी जनोने जैगुरुदेव, गायत्री महामंत्रनु श्मरन करिये, प्रार्थना करिये, हे ब्रह्मांड व्यापी परमात्मा, अमारा श्रौना रदैमा, धर्म लागनी भावनाओने जिवन्त करी, सदाय व्रुद्धी करो, अमसवन अंतह करण निर्मल शुद्ध पवित्र बने आपना पवित्र तेजो में पोंज, प्रकास आईश्वर यद्वारा, तेने उत्वरोद करो, हे करुणा निधान आपनी परम शक्तियो थी, अमे आचिवन ने उत्कुरुष्ट स्रेष्ट ने महान बनावी शक्के, एव दीव्य शक्तियो प्रदान करो, अंतह करण निये मंगल भावनाशा थे, परमकुरुपाडु परमा आत्मानी दीव्य शक्तिने आत्म साथ करिशो, ओम्भुर भुवाह स्वाह तत्सवी तुर्वरेन्यम् बर्गोदे वस्य दीमाही दियो यो नाह प्रचोदयाद। परम्पुज गुरुदेव परमंदनिय माताजी आध्यशक्ति वेद माता देव माता विस्य माता मागा यत्रीना पावन शानिध्यमा सौरक्षणमा सौ देव परिवार्ना परिजन भायो बेनो दिक्राधि करियो अप्षवनां तह करण मा बिराजित परम्चैतन्यसरुप परमात्माने मारा कोटी-कोटी प्रणाम। परम्पुज गुरुदेवे यग्जिय परम्पराने जीवन्त करी अने सतके सनातन धर्मनी स्थापना माटे तेमने पूरा जीवन भर खोब जहिमत उठावी। अतिसाई जीवन निरंतर धर्मनी रक्षा माटे सन्सकारोनी स्थापना माटे उच्च स्रेष्ट विचारो मानो रदैसुदी पहुचाडवा माटे परम्पुज गुरुदेवे धर्म तंत्रना माध्यम्थी लोक्षिक्षन विग्णानने अध्यात्मना समन्वय माटे बौद्धिक्रांती नैतिक्रांती ने समाजिक्रांती माटे स्वच्च मन स्वस्थ सरीर अने सब्य समाज माटे व्यक्ति निर्मान परिवार निर्मान ने समाज निर्मान नी वातोंने लई गेर गेर गायत्री अने यग्णना प्रचार माटे पोताना जीवन ने नीचो व प्रम्पूज गुर्देवनी एज महा विलैनी एस्थिती ने याद करी अनि महा प्रयान ना दिवश ने गायत्री जैनती ना दिवश ने खूब आपना अंतह करण मा एक आंतरिक भावना शाथे का ध्यात्मिक एक परवन नी मिते अनि गुरुदेवनी श्रद्धान जली आपने सवती वधारे मा वधारे घर्षुदी आदि वशे अतले के 31-5-2020 ना दिवशे गर गर मा यगन स्थापित थाई गर गर मा गायत्री उपास ना थाई इमाटे सव वाना परिजन खूब महिनत करजो जने सद्गुरु प्रत्ती अनन्य स्रद्धा छे जने सद्गुरु माटे अनन्य रदई मा भाव ने प्रेम छे जे गुरुदेवने खरेखर गुरुदेवना रुपुमा पोताना जीवन मा स्थापित कर्या छे ये परिजनों अवे आपणा अब्या दिवस बिल्कुल निराथ लिधावी ना जितला वधार लोको सुधी आपड़े आ मेसेज पहुँचाड़ी सक्के एटलो पहुँचाडवानों प्रयत्न करिये औने यगना ना विधी विधान बिल्कुल सीम्पल रीते आपना सुधी पहुचाड़े आचे कि ये जिती करीने बद धीज व्यक्ति पताना घरमा यगना करी शके। पन थाये छे उर्जा द्वारा मानव ना जिवन नी अंदर चोकस पने कईक तो एना थी एना सारेरीक स्वास्थने लाब धशे मानसिक स्वास्थने लाब धशे अने तेना घर परिवार ने आरी ते सारेरीक मानसिक अने आध्यात्मिक त्रणे लाब धी उत्प्रोत करवा म आपड़े आ यगन परमपराने घर गरसुदी महचाडवानों प्रहत्न करीशुँँँ यगननों महीमा तो जेतलों गाई है तेतलों ओचो छे परन्तु छताई एक थोडिक बात करीने यगनना महीमाने समझाविश कि जेती करीने आपने पने वोला मडेवो जोई है कि आपड पांच पचीस घर सुदी आपड़े यगननी परेड़ना आपी छे तरेक व्यक्ति केवड पांच पचीस घर सुदी यगननी परेड़ना पहुचाड़े तरेक व्यक्ति पांच पचीस घर सुदी यगननी परेड़ना पहुचाड़े नी यगना करवा माटे ते दिवसे तै यार करे वुसरद्धा एना रधैमा भर्वानो प्रेत्न कर जो तो अवस्य आपने एक अंतह करणमा शंतोष नो अनुभोथाशे शांती नो अनुभोथाशे के में गुरुदेवनी स्रध्धान जली माटे कोई थोडुपन काम करे उछे गुरुदेवने स्रध्धन जली से आनी आपपानी गुरुदेवने आपणी पासे ती कोई साधन संपती नथी जोई तुपन तो गुरुदेव वारे वारे कहता रहा छे कि हवे तमारे कोई धन साधन एक्टा करवानी जरूर नथी हवे तमारी पासे तमारू कोई धन हुआ तो ये समय छे ने तमारी कोई धन हुआ तो ये स्रम छे तमे धर्मनी रक्षा माटे शमा याने श्रम ने गुरु चरण मार पन करूं तो आपने आपड़ा गुरु देवे आपेला आशन देश ने आतमसात करिये औने आपड़ा साचू धन इसमय छे थी तो आश्रम अने शमय शमत्ती ना रूपनी अंदर मढेली आपनने बुद्धी सक्ती छे तो इे आवडत शक्ती बुद्धी शक्ती ने कार्यख शेलताने आपने गुरुचरण मारपन करवा माटे वधुने वधु घर शुधी आपने यग्न परंपरा ते दिवसे चालो थाई, गायेतरियो बाष्नागर गर्मा चालो थाई, एवो आपने प्रयत्न करिशू, तो यग्ननो महिमाने महत्व बतावता हिंदु संस्कृती ना पिता तर आपने भर्म के संप्रदाई व्यक्ति होई यने अग्नी नी जरूर पड़े पड़े ने पड़े तमें कोई पन धर्मने मानता होई और तमें यह विचारों कि यह यग्नने ना मानिये तो तमारा घर मा काल्थी यग्न अग्नी प्रक्टावानी बंद करी दो यहने आपने देवन के तू काचू खावानू शरू करी दे तू अग्नी भग्वाने नथी मानता तो अग्नी ने घर मा चालू ना करीश तू लाइट पन न वापरी साके जो यग्नी ने न मानता होई तो तू प्रकास सुर्य प्रकास ने पन न वापरी साके जो तू अग्नी ने न मानत शके यग्न ने तो सव्य अपना वज पड़ से आजे ने तो काले यग्न भगवान तो आपना जीवन साथे जोड़ा एलू एक अभीन तत्व कहवा माविव छे अपना जन्म पहला आने मरन परियांत बद्धाज कार्यों यग्न भगवान इसाक्सी माज करवा मावे छे अपन राजाना पुत्र कामेष्ट यग्न द्वारा भगवान स्री राम ने तेमना चाराम ससाथे दू अवत्तरन क्या कोई ना थी अजान रहिव छे अस्वमेध यग्नों करया हता युदिष्टीर नो यग्न राजसुई यग्न भगवान स्री क्रश्ने करेला यग्न दक्स प्र तो छे त्याग बलिदान ने शुब कर्म करों यग्न एटलेज धेपुजा दान ने शंगती करन सुब विचारवाली व्यक्तियों एकत्रित थाए बुली जाई पोताना वाडाओने पोताना संप्रदायों ने भुली जाईए आपणे बदा एक बनिये अने मानावताना धर प्रमीक रहस्य चे एने आपड़े आत्मसात करिये और विचारिये क्या जे उँँ स्वाहा करिदाव सुँ मारी अंदर जे दोसो छे दुर्गुनों छे खुटेवों छे जे काई खराब व्रुत्तियों छे येने भगवान यग्नाने साक्सीनी अंदर स्वाहानी साथे अर पण करू छो परन्तु ए आहुदी निशाथे मारी अंदर निबूराय योने पन तमने अर पण करिदाव छो जे थी करीने मारा अंतहकरन इंदर सुब भावना शद प्रेणा उज्या गृत थाई यगना आपना सास्त्रों ये मान्य करेल एक मात्र प्रत्यक्ष देवता वप्रारी हवन शामगरी एतो अधिभूद गुन्धर्मो धरावती जडी बुट्यों माथी बनेली छे यगना मा वप्राता पीपडों वल समडों सुखड आकडों ये बदानी अंदर तो केटलू केटलू रहस्य रहेलू छे केटला बदा गुन्धर्मों रहेला चे आंब अब देजे ये राषायनीक प्रक्रियाओ थाएचे अगनीवा मडवा थी और ये राषायनीक प्रक्रियाओन कारणे लिम्डों बडे तो यहमाथी गंधक निकडे छे एना तिव्र येना कारणे जन्तु नासकना रूपनि अंदर लिम्डवों अपराएचे फिपडों करना जन्तु ओनो नास ताइचे जी आपड़ा माटे हानी काराख होई छे चंदान अने सुखड नुजे तेल छे एटले के तेन नुज लाकडु जयारे बड़े छे त्यारे एंगोक्विन नौन अने ग्लोकोसाइड एवा सुक्समा तत्वो निकड़े छे के जे जन्तु ना अने आहुती निदर जव भीगा करवा मा आवे छे तल भीगा करवा मा आवे छे कारण के तल नी अंदर पन जन्तु नासक ना गुण रहे लाचे कपूर काचली गुगड ए क्युमिन एल्डी हाइड अने डाइमेंटिक त्यामाज लाइमोनीन छे एनी अन्दर गुगड न निट माटे तमे प्राणयाम निक्रिया करो तमार वाको शरीर फिल्टर जेहु थाई जासे आतो वैज्यानिको द्वारा रिसर्च थेली वातो छे कोई शामानिय वातो नथी अने गना एम वीचारता होई के गुगल उपर सर्च करो जेटलू था एटलू करो अने ना समजन पड़ती हो तो जाते प्रयोग करो हैं आपड़ा अनेक पूराणयों नियंदर केवामा आयो छे के यगनती आपनी हर्दिक इच्छाओ पूर्ण थाई पुत्रनी इच्छावळाने पुत्रलाब थाई लग्ननी इच्छावळाने योग्या पतनी मड़े कुमारी काओने य योग्या पती मड़े सुबेच्छा वाड़ावने ऐस्वर्य प्राप्त थाई जी व्यक्ति निक्ष्काम भावे यगन करे चे तेने परमात्मा प्राप्त थाई चे आमत्स्य पूराणना त्राणू नंबर ना ध्याई नियंदर एक सोने सत्तर मां अश्लोक नियंदर आव यहाई चुंगाल माति वर्च्वा माघ तो हुए जीवन नंठकाड उय यहाई थाली के स्वाश्थ जीवन जीवा माघ तो है को यहुँना विचारे के यगन कर से तेने अम्रूत्य जतुरे से जन में उन्हें प्रूत्य निस्फितत जे बेदर कारी राखे ने कोईने कोई रोग भर्खी जाए छें पन यगन द्वारा एने एक एवु नवु जीवन पन प्राप्त थाई सके छे मतलब के यगन नी उर्जा थकी देना जीवन नी एना सरीर नी अंदर नी जे काईक सिस्टम छे एमा गणे बधे अमसे परिवर्तन आवी सके छें के वाना मतलमने समझव समझवन प्रैतन करों मनुस पृती अध्याइत रण मा केवा मामी छे कि यगना करे छे ते जगतनु पोशन करे छे कारण के अगनी मा होमायली आहुती उपर सुधी पहुचे छे सूरिय सुधी पहुचे छे, सूरिय थी वर्साद थाई छे, अने एटले के परजन्य तत्व नी व्रुद्धी थाई छे, अने ए वर्साद द्वारा ए परजन्य तत्व ब्रुथी उपर आवे छे, अने ए परजन्य तत्व ने कारणे ब्रुथी उपर जल जे छे, ए परजन् प्रायोक करो औने त्या दर्रोज यगना करो औने एनी अन्दर तमें एक बरसुदी यगना करो तरोज औने एनी अन्दर झेपन धान पाके छेनू तमें परिक्ष्ण कराओ। स्त्राव जर्वा लागे छे, जे मन और रदैने प्रफुलित करे छे, एटलू ज नहीं, परन्तु ए स्त्रावने कारणे फेवसान हिंदर रहेला ओरी अचबडा क्षाई टीबीना जन्तु जे होई छे ती पन नास पामे छे, डॉक्टर प्रफेसर टिलवर्ड फ्रांस न वै असर कारक छे, सफड प्रयोगो M-0-V-S रश्यन वैग्नानिक छे, अनि एने कहिं छे के सफड प्रयोगो बाद अमे ए निरिक्षन करिए छे के गाई और यगन विसे नू निचे तथ्या एमने जे सोध्यू छे, ते एमने बताविए छे, अनि तेना थी कहिं छे के भरतना लोकोतो कदा चे नाथी अजान छे, परन्तु गाईना दुद मा रेडियो विकेरन नी रक्षा करवानी प्रबल सकती छे, गाईना चान्थी लेपेला घरोमा रेडियो विकेरन नी असर थती नथी, अनि ए जो गाईनो चान अनि जाती गाईना गी थी, जो तेने बाडवा म आवे, तो एना थी जे धुम्र उत्पन थाई छे, ए अटोमेटिक रेडियो शन नी असर ने नास पामाडे छे, ये लेके जे रेडियो शन थाई छे, रेडियो शन नी असर ने एकदम हडवी करी दया छे, माटेक एवा मावे छे के जे घरनी अंदर गाईना चान नो धुम रेडियो विकिरन नी जे असर छे, तो ए रेडियो शन जे छे, ए रेडियो शन बिल्कुल नहीवत प्रमाने काम कर छे, जो तमे गाईना चान नो जे घर मादरोज बढ़तू है तो, अने एतलू जने तमे गाउ भस्मने, तमारी गाउ भस्मने, तमारा खिसा नी अंदर थो यग्न ना तो केट केटला महत्त समझावामा आव्या छे, आ यग्न एक धार्मिक प्रक्रिया ने समझावामा आव्यो छे, जे थी करीने आपड़ा मननी मानसिक्ता, बहुँज यवस्थित बने, एल्ले के आपड़ा अंतह करनी अंदर जे भाव छे, ये भाव विशेस ये तरिसमीतारी के बद्धारे मा बद्धारे लोको यग्ना करें आटे हुँ समने रदे थिया जे विननती करो छू, कि तमी जे सोसाइटी मा रहो छो, ये सोसाइटी ना घर घर सुधिफारो, अत्यारे तमीं कोरो ना चेले तमीं कोईने मडी ना सको, परन्तु घरनी बार अत्यारे तो लोकडाउन पन छोटू थाई गयो छे, तो घरनी बार उबारे ने तमीं एटली समझन आपचो, कि तमीं आटलो यग्ना काले तमारा घर मा कर जो, ये जे टाइमे करो हो, ये टाइमे करवा दे जो, ये टाइम नो पन बंदन ना आपता, परन्तु आटलो यग अत्यारे परन्तु यग्ना करे, गमे तेम करीने पन एन घर मा यग्ना थाई, दरेक ना घर मा यग्ना थाई, एमाटि आपणे बधायने तयार करीशू, तो अवस्य यग्ना नी परमपराने पुनर जीवित करवा माटे नू एक ननुसर्खू कारी आपणे करियो छे, ये आपने एक आनंद मडशे तो आई आनंद आपड़े बधाये पामी सक्के एमाटे सवने रदे थी विननती करूँछू के यगन भगवान घर-घर नी अंदर प्रज्वली थायने दरेकर माथी आहुती अपाय निश्काम भावथी करनारा यगनत दवारा गर-घर माथी गायत् इतला खुस थसे प्रशन थसे बस एटलो भाव रदे मा राखीने पान आ यगन घर-घर सुधी फेला एमाटे आपड़े बधा प्रयत्न सिल रहिए सवने अंतह करन्थी जैगुरु देव आप प्रचार प्रशार मा आपड़े बधा लागी जैए तो जरूर आपनने एक र जड़े मा आनंद थशे इबाव साथ थे सवने जैगुरु देव